यशो मती मैया के नंद लाला हरे, हरे, स्रीक्ष्णा, ये नातनारा, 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 ये नातनार मैया पता अरी थी कि आज आप प्रवचन देने मादी हो आपके सामने मैं प्रवचन कैसे दे सकती हूं प्रभू जुन्ता की कोई बात ना है मैं आपको तनिल भी तंग ना करूंगो चुप चाप आप से गंगाजल की महत्वग की कथा सुनोंगो गंगाजल की कथा वा का ना चतू रही दिखाई दी आप सब खड़े क्यों हो बैठो तीर्थी आत्रा में मुझे श्री गंगाजी में स्नान करने का सवभाग्य मिला इसलिए मैं आज तुम सक को श्री गंगाजी की महिमा सुनाऊंगी एक दिन भगवान श्री नारायन के वाहन श्री गरुण देव ने गंगाजी की नारे एक साप को पकड़ा और जब गरुण देव उस सर्प को लेकर श्री गंगाजी के उपर उड़ रहे थे तब ही छटपटाते हुए उस सर्प की पूँच गंगाजी के जल को छुगई और तब उसे उस सर्प योनी से मुक्ती मिल गई और वो मानव योनी को प्राप्थ हुआ देखते ही देखते वो चार भुजाओं वाले मानव में बदलगो जैसे बैकुंट के निवासी श्री गरुड देव तो उसे अपना भोजन बनाने वाले थे पर अब वो उसे सीधे बैकुंट ले गए तो क्या श्री गंगाजी के जिल में इत्तो चमतकार होतो है कि एक साधारन से सर्प को बैकुंट निवासी बना दियो हाँ संकरी जैई तो महिमा है प्रभू श्री शिव शंकर की जटाओं से बहने वाली राजा भागी रद्वारा प्रिथ्वी पर लाई गई श्री गंगा नदी के जो भी इस पवित्र गंगा नदी में तीन डुप्किया लगातो है उसका भूत वर्तमान भविष्य तीनो काल पवित्र बन जाते हैं जब प्रभू श्री राम बनवास के दिया योध्या छोड़ कर जा रहे थे तब सीता मईया ने भी गंगा जी को प्रणाम करके सब के साथ सुरचित लोटने का आशिरवात मांगा था आप सब स्वेम ही सोचो जिनकी आरातना स्वेम सीता मईया ने की हो वो गंगा मईया कितनी पवित्र होगी अब तु मेरे मन में भी गंगा मईया की दर्शन की इच्छा जाग रही है मौसी किता अच्छा होतो ना यदि जे सव भाग हम वरिंदावन वासियों को भी मिल जातो हमारे तो भाग्या ही खुल जाते काना तुम गंगा जी को सच मेया बुलाने वाले हो पूर्ना मौसी आपका प्रबच्चन सुनने के बाद तो मेरा भी मन कर रहो है यदि मुझे भी गंगा मईया के दर्शन हो पाते वो भी तिपावली के दिन तो बात ही कच्छू और होती हे नारायन हमारी जे इच्छा आज नहीं तो कल पूरी अवस्से करना यदि आप सब लोग इतना ही उत्साहित है गंगा जी के दर्शन के लिए तो मैं तीर थी आत्रा के तयारी करवातो हम सब सीग रही जाएंगे दोलो गंगा मईया की बोलो गंगा मईया की बाबा मईया तो कली तंगा जी में स्नान करना चाती है दिवाली क्या उसर पे काना खल की कल तो असंभाव है जे ना हो पाएगो अपनी मैया की इच्छा पूरी कारना हा लड़ा का करते भी होतो है ना मैं कली इन्हें गंगाची के पास ले जाँगो जिस्वी गंगाच नान करना हो तो सुबह मेरी और मैया के साथ चल बढ़ना चलो ना मैया विला मोरा है फिर मुझे गाचारन के लिए भी तो जानो है तानहा जिसे तो गंगाजी समझ रहे है वो जमुना जी है मुझे पर तो है मैया जमुना जी उधर है और गंगाजी वहां परवत के पीछे खाना? महां कोई नदी ना है? आप आओ तोस्तर ही में लेकर चल रहा हूँ ठीकर चलो मैया बाबा गंगाजी पर दिक्षा परी आए अनाप मैं दर्वाजा बंद कर देतू जे क्या कर रहे हूँ? दिपावली का उटसब है आप द्वार क्यों बंद कर रहे हूँ जी अब जो बंसी को बताया वो आपको भी बताना पड़ेगो क्या? दिपावली के देन को इद्वार बंद करतो है लक्ष्मी जी कैसे प्रवेस करेंगी? और उनके स्वागत के लिए जो इत्ता सब करो है मैंने उसका क्या आर्थ रह जाएगा? सम्रद्धी की देवी का आसिर्वाद चाहिए कि ना? समझ गोई हो सुधा चले? आपके प्रिय आम के पत्ते और गेंदे के फूलों का तोरन लगाकर आपके पत्चिन बनाकर आपके लिए गर्वद्वार खुले रखकर अब आप बताईए देवी क्या पूजा के समय आप वहां पधार कर? उन्हें आशिरवाद देंगी? मैं वहां अवश्य जाओंगी प्रभू किन्तु आशिरवाद देने ने लेने मैं यशुदा का अशिरवाद लेने कान्हा कान्हा रुप हमारे प्रतिक्षा दो कर अरे नाना मैं याको प्रतिक्षाना करना चे ये आप दोनों सिग्रा आओ कान्हा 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 कानाम जिस और जा रहे हैं वहाँ कोई नदी ना है किवल परवत है हे गंगा देवी आप मुझसे मिलने की इच्छोख आए और मुझे भी ये वर्ट्या का पाप्त होने के लिए आपके पावेट्रे जनकी आ सकता थी इससे अच्रेट मेरे मैया बाबा और सभी विंदावन वासे भी आपके दर्शन पानी के लिए अतुर है जो गंगा मेरी जटाओं से बहती है आज वही गंगा परिंदावन में पहेगी जो गंगा मेरी जटाओं से बहती है आज वही गंगा परिंदावन में पहेगी आज वही गंगा परिंदावन में पहेगी प्रणाम प्रभु आपने मुझे यह आमन्सित किया अपने परम पवित्र रूप के दर्शन दिये आपको बहुत बहुत धन्यवाद प्रभु देवी गंगा के इस रूप को मेरे सखा श्री कृष्ण ने अपनी कलपना अपने मन से उत्पन किया है इसलिए आज से इसे मान्सि गंगा के रूप में जाना जाएगा विंदावन में आपका स्वागत है मान्सि गंगा नहीं देवी मुझे प्रणाम मत किजिये आपको दो मुझे अशेडवाद देना है नहीं तो महिया की सामने मेरा पेच खुल जाएगा विंदाया लूुँ अलुँ अलुँ जब शौसे, जब हुए जब में हुए। प्रभु के इच्छा के अनुसार मैं गंगा आज से मांसि गंगा के रुप में यही बहूंगी ताकि सारे व्रिंदावन धाम के वासियों को मेरे जल में सनान करने का फल मिल सके स्री नारायन का असरवाद मिलो है हम स्वेम गंगा मैया का असरवाद मिलो है चलो सब गंगा मैया का असरवाद ले लेते हैं अपने पाप दोलेते हैं पवित्र हो जाते हैं बहस। बहुत हुचुक है हर बार मैं पराजित नहीं होगा और हर बार उसे विजय नहीं होने दूगा मैं दीपावली के सुबावसर पे प्रभु शिरी राम के दर्शन हो गए मुझे मैं धन्य हो गई प्रभु कल मैंने तुम में महादेव सिवसंकर को देखा और आज प्रभु स्री राम को देख रहूं मैंने अपने भक्तों को उसी सरूप में दिखाई देता हूँ मैं वो मुझे देखना जाते हैं और अपने सत्रों को तिखाई देता हूँ मैं तूछ सपना के रूप में उस इश्रुम अफ़तार को अपने मारक से हटाने के लिए कुछ भी कर साता हूँ मैं कुछ भी अपने दिए मुझे अपने नित्रता भी क्यों ना करनी पड़े दिन्तों अपने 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 श्रुम अफ़तार का वध करने के लिए कुछ भी करूंगा मैं हमारा तो जीवन ही सपल हो गु मैं सच्ची में काना तु अद्भूत है केवल अद्भूत ही ना लाली मेरी मान तो स्वेम नारायन का सुरूब है काना मानसिक अंगा के बारे में कानाओं क्यासे पता चलो क्या जिस सच्ची में विसेश है या फैर जैसा कि सब जन कह रहे हैं कहीं सच्ची में जिब त्री नरायन का ही सुरूप तो ना है संभालिये प्रभू इससे पहले कि मैया का संदेह बढ़ जाए मैया बहुत थंड़ लग रही है बहुत थंड़ लग रही है ओ थंड़ लग रही है ओ थंड़ में ठीक हो जाएगो लल्ला मेरा ननना में या गंगा जी का जल चित्ता फुत है उत्ता थंड़ लग रही है चित्ता भूला भाला है मेरा काना और सब कह रही है कि जे फ्री नरायन का स्वरूप है जे कोपिया भी ना कच्छो भी बोल देती है और मैं भी व्यर्त में इनकी बातों में आके कच्छो भी सोचने लगते हूं बस बस मैया भोगो अब सीधर जलो घर कोई प्रतिक्षा कर रहा है पूरा गाउन तो यहां है लल्ला फिर घर पे हमारे प्रतिक्षा कौन करेगो बोलना कौन प्रतिक्षा कर रहो है वोई जिनके लिए आप वाल खुला छुड़के आयो मैया लक्षमी चलो अब घर चलते हैं लक्षमी पूजन की तयारी भी करनी है ब्रंदावन की हमारी पहली दीपावली है सम्रद्धी की देवी का स्वागत इस प्रकार करेंगे कि सदा के लिए यहीं बस जाए यहीं हमारे साथ हमें छोड़कर कभी न जाए किसी के मुख पर कोई प्रसनता नहीं होगी कोई इतिहार नहीं मनाया जाएगा ब्रंदावन में महाराज आपके आदेश के अनुसार मैंने संदेश पहुंचा दिया है पर वो आपका शत्रू है महाराज वो यहां क्यों आएगा वो आएगा प्राप्ति अवश्या आएगा बले मुझ से मित्रता करने नहीं मेरे दुख में सम्मेले तो होने नहीं परंद्टू मेरी पराजे का उपहास उड़ाने आएगा वो इस सबसर को अपने हाथों से जाने नहीं देगा वो वकासर हाहा अने कहा थाना प्राप्ति वो अवश्या आएगा मेरी पराजे का उपहास उड़ाने आएगा आ गया वो महराज यह क्या कर रहे हैं आप चत्रू है वो प्राप्ति नहल में भेट करने नहीं आएगा मुझे ही जाना होगा किसी ऐसे स्थान पर जाँ उसे यह विश्वास हो जाए कि मैं अकेला हूँ तभी तो मुझे गेरने का प्रयास करेगा वो चमतकारी तो है जे दिपावली के दिन गंगा मैया की दर्सन हो गए इससे सुबर क्या हो सकतो है जे पक्चन मैंने तो बस जे ही पक्चन बनाये थे तो जे लक्चमी जी के पक्चन भीतर तक कैसे आ गए किसने का रोजे इस खार तो जे है ना कि लक्चमी जी सच्ची में हमारे घर पधा रही है कितना अच्छा होता जी यदि हम यही होते उनका स्वागत करते उनकी पूजा करते प्रसाद चड़ाते और उनकी सेवा का सवभागे मिल जातो उता भी भी मिल सक्चो है मैया लक्षमी जी में स्काम नहीं तो है कहाना सही कहरो है सोधा लक्षमी जी का असिरवाद हमारे साथ ही है और वैसे भी जिन पर नारायन की कृपा होती है लक्षमी जी उनके साथ तो होती ही है पर मैं क्यासे संतोज करूँ मेरा मन हो रहा है कि क्यासे भी मुझे उनके साक्षाद दरसन मिल जाते यह देखो तो सही उनकी उपस्तिति का संकेत दे दियो है यह कोई साक्षाद दरसन से कम है क्या चलो हम लक्षमी पूजन कर लेते इस बार तो हमारे साथ काना भी लक्षमी पूजन करेगो प्रappmother के पूजा करेंगे महिया की इृच्छा तो यही है पर आप मेरी पूजा कैसे कर सकते हैं, प्रभू आप मेरे स्वामी है आपकी पूजा करना मेरा धर्म है नहीं, प्रभू यह अनूचित होगा मैं आप से मेरी पूजा नहीं करवा सकती पास करो वाका सुर पात रवाई लूका छिपीगा केम प्रणाम कंट्स छपे रहकर दूर से ही प्रणाम करोगे सामने आओ बाकासुर जेतावनी को प्रणाम समझने की भूल केवल तुम ही कर सकते हो कंट्स अंगिनत युद्ध करने के बाद भी जिसने पराजे का कड़वा स्वाद न चका हो उस सा पराजे विजेता का अपमान करने की मुर्खता केवल तुम ही कर सकते हो वकासुर अपने दिव्यास्तों से किसे भैबित कर रहे हो कंट्स उसे जिसे संपूर्ण एवता भी मिलकर परास्त नहीं कर पाई थे समय के साथ तुम्हारी स्मरण शक्ती पर धूल लग गई है वकासुर भूल गए हो तुम अभी कुछीक शन पहले जिस जिव्य अस्त्रधारी का तुम उफास उड़ा रहे थे उसी ने परास्त किया था तुम्हे उस दिन तुम्हारे पराण धे के इस पंधन से मुक्त हो जाते यदि तुम्हारी बहन पूतना ने तुम्हारे जीवन दान के लिए विनिती ना की होती तो तो यही स्मरण कराने के लिए बुलाया है मुझे संधी करने के लिए बुलाया है असंभव है ये तुम्हारा मित्र वत्सासुर वीर गती को प्राफ्त हो चुका है जानते हो किसने की उसकी हत्या तुम्हारे प्राणों की रक्षा करने वाली तुम्हारी बहन उतना प्राण गबा चुकी है अपने जानते हो किसने की उसकी हत्या इसने मारा मेरी बहन को इसने मारा मेरे मित्रों को इसने बुलाई है अपनी मृत्यू उसीने जो मेरा भी शत्रू है इसलिए बुलाया है तुम्हें यहाँ पर संदी करने के लिए प्रतिशोद का एक अपसर देने के लिए तुम नाम बताओ उसका कंस उस दुष्ट को कच्चा ही निगल जाओंगा मैं बोलो कौन है वो एक बालक है प्रिश्न है प्रिश्न है इन तो वो एक विश्णो अवतार है वकासर इसे का भी अवतार क्यों नहों इसे जण से मैं हूँ उसके काल का अवतार तुम केवल इतना बताओ के कहां मिलेगा वो वरिंदावान वरिंदावान तन्हा आजा पूजा आरम करते हैं नहीं प्रभू क्या सोच रो एलला आजा पहले इस राक्षिश का सामने करना होगा मुझे अनुथ यसूप दिनको सबके लिए शूप बना देगा मैया लक्ष्मिन जी के पूजा से पहले है सारे घर में दिये जला कर उनका साकत करनू चीए ना किता सयाना होगो मेरा लला चलो जी दिये जला कुछ नहीं जानती कोई भी ये उजना बनाईये कोई उपाय निकालिये पर आप मैया को मनाईये आप मेरी पूजा नहीं कर सकते ये शोभा नहीं देगा पहला दिया जलाएगो लला हा मैया ले ध्यान चे लला कर दो झाल झाल कि ये अथनी शिगरा पहुच गया या? जे, स्वेत्रम का आकास में क्या गया? सुनो जी, देखो आपने जे तो अबस है बहुत असुप संकेत है जी कहां है वो? कहां है विश्वावतार कृष्ण? देवाली के सुप दिन असुप संकेत की बाद करियो मैया ये तो कयूत तीवर्ट चलने के कारण मुझे है फिर से चला लेंगे साधारन दीपा की तो है ये जे साधारन ना है लल्ला दीपावली के दीपों का बहुत विसेश मात्पों होतो है पतो है वैया वर्मास के बाद जब राम जी लोटकर आ रहे थे तब उनके साकत में पूरी अयुद्धा में ये दीप जिलाए गए थे दीपावली अमावस्या की रात को पढ़ती है और रात का अंधेरा मन के भीतर के उस अंधेरे का प्रतीक होतो है जो पुराई को सक्ती देतो है जे दीपक का टेल है न जे मन के विकारों का प्रतीक है और जे बाती जे बाती प्रतीक है हमारी आत्मा का जब अमावस्या की अंधेरी रात में हम जे दीपक जलाते है न उसका अर्थ ये होतो है तो जे बाती अर्थात के हमारी आत्मा भक्ती के ताप में तपकर इस तेल अर्थात हमारे मन के विकारों को जला देती और आत्मा सुद्ध होकर परमात्मा के साथ एक हो जाती और पहल जातो है दसों दिसाओं में अच्छाई, सुक्सांती और ज्यान का प्रकास समझो साधारन अर्ट में कहते हैं कि दीपावली की राच जो दीपक का प्रकास होतो है न वो रावन की बुराई पर राम जी की अच्छाई का उनकी जीत का प्रतीक होतो है समझगो मैया साब समझगो हाचम में सारे दूबग जलाएंगे बाबा और इसके प्रकास के कारण कोई भी विकार कोई भी मुराई इंदावन में परवेश ना कर पाएगी इंदावन में परवेश ना कर पाएगी का परवेश ना कर पाएगी इंदावाई ढौल इंदाव एंदाव इंदार इंदाव इतना तिफड़ प्रकाश इसके कारण तो कुछ देखना भी कठिन हो गया है और मुझे इन दीपकु की उश्मा क्यों अनुभव हो रही है कैसे संभव है ये अच पुराई पर अच्छा है कि फीजे के रात है आज फिंदाबंद के तिकट आने का फिर्यास भीना करना वक्का सूर अन्नत्थक इन दीपकों की लो तुमें चला कर भश्मा कर देगी इन दीपकों की अगनी को सच मुझे चला रही है सारे देवता भी मिलकर मुझे नहीं रोक पाई थे इन नन्ने दीपकों में इतना सामर कहा जो मेरे पाउ को बात पाए इन्हें अंधेरा बिटाने वाले साधारें दीपक समझने की फूल मत कर वक्का सूर विंदा बेन में चलने वाला हर दीपक उस भक्ती के प्रतीक है जिसके लोग मेरे भक्तों में अपने हिर्दे में चला रखी है वक्ती के सक्ती के आगे तो रावन को भी हारना पड़ा था वक्का सूर सर्फ तुमारा तो अस्तिक वा क्या है तो फिर अब मैं भी देखता हूँ ये दीपक कब तक तेरे वरिंदावन को मुझ से बचाते हैं जैसे जे सारे दीपक बुझ गए थे और चारो और अंधेरा चागया था मुझे लग रो है अवस्य ही कोई बुरी उर्जा है हमारे आसपास ये सुधा अंधेरे को भूल जाओ चारो और बिखरे इस प्रकास को देखो ये वह ये लक्ष्मी की उपस्तिती का संकेत उनका अशिरवात हमारे साथ आप अब जो क्या है देवी मैं कैसे जा सकती हूँ ये अशुमती मैया मेरे दर्शन करना चाहती है जिनकी इच्छा आप नहीं टाल सकते उनकी इच्छा का मान मैं ना रखू ये तो संभवी नहीं है आपने मनाया है ना स्मरन है ना आपको मैं आप से अपनी पूजा नहीं करवा सकती अब तो दीपक भी चल गए इससे पहले कि मुहर निकल जाए पूजा आरम करते हैं तो जब तक हमारी पूजा समाप्त होगी न कानौ तब तक इस केले के आगे का भाग अपने आप दप जाएगो अना जे भी दीपाणी के एक पृथा है इससे पता चलतो है के महालक्ष्मी की कृपा हम पर बनी हुई है के ना हे लक्ष्मी महिया हम सब की पूजा स्विकार करो आप हमें असिरवाद दें आपने सही कईती जी महिया लक्ष्मी का असिरवाद हमारे साथ ही है सच्ची में हमारे साथ यही है महिया लक्ष्मी ने सच्चा दर्सन दिये जी हमें हाई असुदा महिया ने हमारी भग्ति स्विकार कर दी आजा लन्ना त्या बैंच पुझा आरम कर रहे हैं आजा प्रभू नहीं प्रभू क्या कर रहे हैं आप कोई उपाई निकालिये मैं आप से अपनी पूजा नहीं करवा सकती मैं मानती हूँ कि आप मानव रूप में हैं पर फिर भी आप हैं तो मेरे स्वामी श्री नारयन की स्वरू भी आप से पूजा करवा कर मैं उल्टी गंगा नहीं बहा सकती चिन बैया की बात आप नहीं टैल पाद देवी अनकी अग्या कपाला और मेहना करूँ यह कैसा सम्भाव है पर आप इतनी कुछ लिए क्यों हो रहे हो प्रेम और पूजा मैं कोई अंतर नहीं होता मैं कोई भी अफ्तार क्यों ना लेलू मेरा प्रेम तो सदा आपके साथ यह है तो फिर मैं आपके पूजा करूँ यह आप मेरी किसे क्या अंतर पड़ता है इस अफ्तार में मुझे आपका साथ कब मिलेगा प्रभू पिदर के राजा विश्मक के पुतरी रूकमनी के रूप में शिगर यापका चैनम होगा प्रमाले मिलन के लिए आपको थोड़ी लंबी प्लतिक्षा करनी होगे देवी कि उसके पहले मुझे अपने अन्या दर्त्व निबाने हैं और कलंच कर रक्षेशों का सामना फी तो करना है बोलो लक्ष्मी मया की जै सच्ची में आज बहुत ही सुब्दिन है हाए सुधा मुझे भी अब विश्वास हो गुभी कि आप से सुख और सम्रद्धी ही हमारे प्रिम्दावन का भाग्य पने की इन दीपको का प्रकाश जैकोड़ सोरियों के भाते चुबरा आये मुझे मैं भी बकासुर हूँ हार मानना तो मैंने सीखा ही नहीं इसी वन में घात लगा कर बैठा रहूँगा जैसे ही ये दीपक बुझेंगे मैं सुरिंदावन पर और उस विश्वावतार पर आकरवन कर दूँगा नहीं छोड़ूँगा उस मायवी क्रिष्न को उसने मेरी बहन पूतना का वद क्या है नहीं छोड़ूँगा उसमायवी क्रिष्न को नहीं छोड़ूँगा उसमायवी क्रिष्न को जाहे जितनी बार मेरा नाम जब लो वक्कासुर इसका फल तो तुम्हें कोली मिलेगा प्रवार प्रड़ूँगा उसमायवी क्या है अग्वेश बार मेरा उसा नहीं फुम्हें को जाहे झाल को काना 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 क्या हो गए जोड़ा कुछ पुरा सपन देखा क्या अरे वाकाना, आज तो समय से पहले त्यार होगो तू त्यार तो हुना ही था बाबा, इससे पहले कि उरक्षिश विंदा वन आकर विद्वन्स करने, मुझे वन जाकि उसका सामना करना है मया सिग्रा भूजन, बांधो, काचा रन के लिए विरम मोरो है ना आज कहीं न जाएगो तू, आज घर पे विस्राम कर एए, ऐसा क्यों कह रही हो इसो न हर बार क्यों काउत्तर देना अवस्सक ना है जी मैं ना चाहती आज जे जाए, तुझे ना जाएगो, बस और जेही क्यों, आज अन्या बालक भी बन में आ जाएगे गोचा रन के लिए, आप गोपो को भेज़ दो, पर मैया, गोचा रन कराना तो मेरा दाइत्वा है, और तेरी देख भाल करना, तुझे सुरक्षित रखना, मेरा दाइत्वा है, बाबा, आज कचो मत बोल लला, कभी-कभी तेरी मैया को मना पाना, मेरे वसकी भी बात ना होती, आज कचो ऐसो ही दिन, तुने देखो न, कैसे निर्णा करके बैठ गई है, इससे पहली की उराच्ष, जग जा और विन्दावन मासियों को, कोई हां नहीं पहुचा है, मुझे माँ पहुचना पड़ेगा, फर कैसे? मैया, जाने दो न, ना तो क्या कहेंगे सब, काना ने दूसरे दिली छुट्टी ले ले, जिसे जो कहना है कहें, मेरे लिए तेरी सुरक्षा से अधिक महत्पूर्ण और कच्छुना है, देख लल्ला, ना जाने क्यों मेरा मन कहरो है कि आज बंद सुरक्षित ना है, इसलिए हट मती कर, आज किसी भी मुल्ये पर जाने ना दूंगी तुझे, मैया ने ठाल लिया आज, वन जाना है तो, कोई और ही उपए, खोजना पड़ेगा, यहां से निकलने का, सुनो, आज गौचारन के लिए, गौप जा रहे हैं, हमारी चुट्टी है अज, पर फ्यू बल राव, वो तो काना ही जाने, सारी मैया ऐसे होते हैं क्या मुल्ली, पहले सेमी कहते हैं की बड़ी हो जा, सब कुछ गियम सिखिया करो, अनुशासन सिखो, सेमी उसे तुड़ा के कहते हैं, आपके छुट्टी, तुझे जित्ता भी सुआंग कर ले लन, कच्छू भी कहले, कच्छू भी कर ले, मैं तो तुझे बाहर ना जाने दूँगी, वन छोड, मैं तो तुझे चोबारे तक भी जाने की अग्या ना दूँगी आज, चल, पी ले अप, आप समझ नहीं रही हो, मैं नहीं गया, तो बहुत बड़ी समझ से हो जाएगे, मैया, दिन निकले पूरे प्रहर बीद गया, इन गोपों में तो कोई भी बालक नहीं है, पर अंतु कंस ने तो कहा था, क्रिश्न गोपालक है, लगता है मुझसे भैभीत हो गया है वो, तभी तो आज गौचारण के लिए नहीं आया, पर मैं भी वकासुर हूँ, जल में छिपी हुई मचलियों को ढूड निकालना, बहुत अच्छी तरह आता है मुझे, मुझे शिगर आई वा, परचने का कोई उपायर, खोजना होगा, क्या सोच रहो है, सिगर समाप्त कर, चल, सिगर समाप्त करते भी, क्या करूंगो मैया, आप मुझे गई तो जाने ही दोंगे न, जाके सिखां के जाद भी ना खेल सकता, वो तो है, पर मैं भी तो हूँ, मेरे साथ तो खेल सकतो है न, सची, सची, जो मैं खेल बुलूँगो, वोई खेल खेलो गया आप, हाँ, आप में छोली खेलते हैं, बहुत दिन हो गए, चीक है, पर पहली पट्टी तेरी आप में वन्ने के लल्ला, मैं जा सिकार है, जा चल, तले दूद समाप्त कर, हम, पूरा समाप्त कर, जी हुई ना पाद, आज़े, पराओ, कुछ दीक तो ना ना, आध पाद पाद ख, अ पर फो जो भोली आप झान सतके दो emp पाद य जय हो कि तो एक दो में एक में box हुख अहुख अहुख हख चुख चाप hmm मैं यहाँ हूँ इससे पहले कि वो राक्षार किसी को खानी पहुचा है मुझे उस तक पहुचना होगा सिगरत्त करने होगे मुझे पकल्लियो मैं यहाँ पकल्लियो हाँ हाँ पकल्लियो पर तू तो अभी वहाँ था ना यहां कैसे आगो आप भी तो वहाँ थी माईया सिगर यहां क्यासे आगई बाना बनाने से ना बनूंगो मैं चलो अब आपकी बारी हाँ हाँ ठीक है चलो अब करना मैं पर मुझे चाना पड़ेगा यहाँ पगड़ों उज्जे कहा है लल्ला योजना सफलो गई मुझे माफ करना मैया अपको बेना बतार चाना पड़ रहा है कोई खेल भी ना मिल रहा है बिदक कहना आतो तो अभी बता देतो हो तो ना सबल वो देख जा कहा रहा है इतनी शिकरता में वन क्यों जारा है वो सारू करने चले तर गज मान आतो अजा करने बतार चे बतार है इतनी श्यूल वो पार आतार है इतनी श्यूल कर दो दो हैं तो मुझा आज जो फांक कोड़ को है? कर दो कर दो कि आज है? कर दो कि एट कर दो कर दो करें दो कर दो आज दुआ राजकुमार मेरे रहते तो मेरी प्रजा को कोई हानी ना पचा सकता है तू तू है कृष्ण तूझ पर क्या प्रहर करूं मैं मुझे तो लगा था विश्णू की तरह तेरे एक हाफ में चक्र होगा दूसरे में गदा पर तू तो नंधा सा बालक है कोई शक्ति नहीं है तेरे या शस्त्र तेरा सामना करने के लिए मुझे अस्त्रों की आसकता ना है राख्याश वकासूर वकासूर नाम है मेरा वही वकासूर जो अपनी बेहन पूत्ना की हत्या का प्रतिशोध लेने आया है जानता है इंद्र अगनी वायू वरुण यम या कोई भी अन्य देवता कोई मेरे समान शक्तिशाली नहीं है और तू मुझ जैसे परवत के सामने एक दिन के जैसा तू तू करेगा मेरा सामना तू रोकेगा मुझे बस एक ही प्रहार में तुझे अपना आहार बना लूंगा मैं धोता चना पाजेगा ना तम क्या देने से जूद नहीं जीते जाते वज कसुर जो कारे हो करके दिखाओ कि टीन की आपाँ करेगा हुग से लिए लूभ। कि टीन की टीन है करेगा! कि लुझे लू लुझे लूट। लल्ला देख तेरी महिया थक गई है अब अब बसकर लल्ला ताली बजा ताना अब बसकर ताली बजा ताली बजा कोई संकेत तो दे बता कहा है तू पकाड़ लिया आप फी ना बड़े हो गयों पर बजपना ना गया आपका ना अचे कहां गया जी रोकान फिर से मिन साथ चल करके भागगा और गयों कहां नंदराज बानू पंची राक्षास पंची बहुत बड़ा पंची बानू राक्षास राक्षास बानू क्या क्या होगो तुम तुम बैठो यह सुदा जल्ले करा बैठो जेदी आपको भूग लगी है तो मुझे खालो पर मेरे सकाओ को छोड़ दो पंची जी आप मुझे खालो लेकिन काना को छोड़ दो हम सबको खालो पंचाना को जीवन दान देदो कितनी अद्भूत है प्रभू के सखाओं की ये बहुना कि सखा के प्राण को बचाने के लिए अपने प्राणों का त्याग करने को भी ततपर हैं यह सब देवराज वैसे तो प्रभू शन भर में सब कुछ संभाल सकते है पर हमें अपना करतव्य निभाना होगा प्रभू की साहता हमें करनी होगी हाँ देवराज प्रभू की साहता करनी चाहिए हमें तो फिर आब आलक तुझे भी तेरे भाई के पास पहुचा देता हूँ मैं प्राज कातके तो देखो दोस्त तुमाहें चोचके टुकरें टुकरें ना कर दिये तो मेरा नम भी बल्राव नहीं तो मेरा नम भी बल्राव नहीं तेरी प्रात्ना सुईकायर हो गए मैधू हमारे कायना की रक्षा करने सुयम देवता आ गए मत करो इंद्र अपने वज्र का प्रयोग मत करो तुम्हारे प्रहार से मुझे गुदगुदी हो रही है पर मेरी ज्वाला गुदगुदी नहीं करेगे वकासूर जलाकर भस्म करतेगी क्या बहुत बड़ो बहुत बड़ो पंची पंची बहुत बड़ो पंची पंची बहुत बड़ो पंची बहुतो हो राक्चछा काना को निगलियो काना राणा मेरे उदर के जठरागनी भी तुम्हारी च्वाला से अधिस्तिवर है अगनी देव अब यम का पाशी दंड देगा इसे हाहा हा हुआ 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 झाल